येकीन मानिये पेट्रोल के बढ़े दामों की वज़े से गर्मी से ज्यादा तो पेट्रोल ने आम आदमी का जीना मुहाल कर दिया है और इस भी सोशल मीडिया पर पेट्रोल के बढ़े दामों को लेकर के एक बिल्कुल नया तर्क दिया जा रहा है कि इरान का उधार चुकाने की चक्कर में देश में पेट्रोल के दाम बढ़ गए हैं दावे में कितना दम है आईए पता लगाते हैं ये है सोशल मीडिया पर वो वारल तस्वीर जो देश की जनता को पेट्रोल के महगा होने की वजह समझाने का दावा कर रही है तस्वीर में सबसे उपर लिखा है कॉंग्रेस के जूठ का परदाफाश वारल तस्वीर में सोनिया गांधी, पूर्व प्रिधान मंतरी मनमोहन सिंग और प्रिधान मंतरी नरेंद्र मोदी के चेहरे के साथ दावा किया जा रहा है तेल की कीमतों में आई उच्छाल की वजह वो उधार है जो कॉंग्रेस ने इरान से लिया था उधार का पूरा कणिच समझाते हुए वारल तस्वीर के जरिये दावा है पेट्रोल के दाम कम न करके मोदी सरकार के जनता को लूटने वाली बात एक जूट है वारल तस्वीर के मुताबिक कॉंग्रेस ने इरान से तैंतालीस हजार करोण का कच्छा तेल उधार में खरीदा था जिसके बाद मोदी सरकार ने पेट्रोल पर लगने वाले टैक्स के पैसों से इरान को उधार की किष्टे भरी है वारल मैसेज को फेस्बुक पर शेयर करते हुए निर्मल बालकृष्ण पार्टिदार ने लिखा साल दोजार चार से दोजार तेरह तक तैंतालीस हजार करोण का तेल कॉंग्रेस ने उधार ही लिया था इरान से इसलिए भाव कम नहीं हो रहे है अब सवाल ये क्या भारत के सिर पर इरान का तैंतालीस हजार करोण का कर्द है क्या सच में यूपीय सरकार ने इरान से उधार में हजारो करोण का कच्चा तेल खरीदा था और सबसे वड़ा सवाल ये क्या इसलिए पैट्रोल के दाम आसमान पर हैं ताकि सरकार उधार लिए तेल की किष्टें चुका सके दावे के सच तक पहुँचने के लिए हमने यूपीय सरकार से मोधी सरकार तक भारत और इरान के बीच हुए तेल व्यापार के आंकड़े खंगालने शुडू किये भारत की तेल कंपनिया साओधी अराब और इराग के बाद सबसे ज़्यादा कच्चा तेल इरान से ही खरीदती है 2012 के एक एग्रिमेंट के तहट तैये हुआ था कि भारत खरीदे गए कच्चे तेल के लिए इरान को 45 फीजदी भुकतान भारतिय मुद्रा में करेगा बाकी 55 फीजदी भुकतान डॉलर में करेगा साल 2011 में अमेरिका ने इरान पर परमाणू हत्यार बनाने की वज़े से प्रतिबंद लगा दिये थे 16 जुलाई 2015 को इरान से प्रतिबंध हटा और साल 2016 में प्रिधान मंत्री मोधी जब पहली बार इरान गए तो ये तैह हुआ कि इरान को बकाय का भुकतान कैसे किया जाएगा और 6 किष्टों में भारतिय तेल कंपनियों ने इरान के 43,000 करोल का बकाया चुका दिया हमारी परताल में जो तीन बाते पता चली उनमें पहली है कॉंग्रेस ने इरान से कोई तेल उधार नहीं लिया था बलकि भारत की तेल कंपनिया अंतराश्ट्री हालात की वज़ा से इरान को तेल का भुकतान नहीं कर पाई थी दूसरी बात जब भुकतान का रास्ता साफ भुआ तो तेल कंपनियों ने पैसे चुका दिये तीसरी बात 43,000 करोन का जो बकाया था उसका आज की तारीख में पेट्रोल की कीमत से कोई भी लेना देना नहीं है इस दावे के बारे में जब हमने पेट्रोलियम मंतरी धरमेंदर प्रधान से बात की तो उन्होंने इस मैसेज को पूरी तरह से खारिज कर दिया इसलिए हमारी परताल में इरान की उधारी के चक्कर में पेट्रोल महंगा होने का दावा जूठा साबित हुआ है ये है एबीबी नियूज आपको रखे आगे